Hello Techies, welcome back to my YouTube channel और राज की वीडियो में बात करेंगे कि कैसे beginners अपनी coding journey मोबाइल फोन से स्टार्ट कर सकते हैं सपोस्स आपके पास laptop नहीं है, आप beginner हैं और आप coding की सीखना चाते हो, programming languages सीखना चाते हो चाहिए वो कोई भी language हो, HTML हो, CSS हो, Python हो या फिर वो Java हो, या फिर वो Java script हो, आप कोई भी language सीख सकते हो, mobile phone से तो इसके दो options आपके पास होते हैं, मैं दोनों ही आपको बताऊंगी तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियो को लाइक नहीं किया है, तो just do like and share and subscribe to the channel So let's get started, तो मैं जो दो तरीकों की बात करें उनमे से, तो एक है कि डारेक्ली हम ब्राउजर पर जाके सर्च करें, जो भी हमें online IDE या फिर हमें online webzir की compiler या फिर interpreter जो भी आपको चाहिए, आपको डारेक्ली सर्च कर सकते हो Google से और आप उसको use कर सकते हो, उसमें भी हमार बस दो option होते हैं, अगर आप normal browser में work करोगे तो आप easily उसमें type नहीं कर सकते हैं, easily आप code को run नहीं कर सकते हैं तो what you have to do is, आपको उपर three dots पे click करना है और आपको वहां से उसमें से desktop side को on कर लेना, जैसी आप desktop side को on कर लोगे, वैसे ही आप अपने phone को horizontally भी flip कर सकते हो, और चाहो तो आप normally portrait mode में भी work कर सकते हो Second option is कि आप कोई application डाउनलोड कर लो Play Store से, Play Store पे या फिर आप Apple Store पे किसी से भी आप applications को डाउनलोड कर सकते हो, तो अगर आप Apple यूजर या फिर आप Android यूजर वह तो दोनों के दोनों ही applications पे work कर सकते हो, तो यह तरीका मैं पर आप Android के लिए बताने वाली हूं, तो Android वाली क आपने प्लेस्टोर पर जाके सर्च कर सकतें दो इडिस के आप बारे में मैं आपको बताऊंगी जो दोनों ही कमपाटिबल है वर्क करने के लिए अगर आपनी पाइफन की जरनी स्राट करना चाहते हैं जैसे कि हम सब को पता है कि Python एक easy to learn language, high level language अभी कोजी है तो उसमें English के normally keywords लिखके हम सीख सकने इसको तो मैं एक पर्टिकुलर ली आपको Python के लिए बताऊंगी अनातर वन जो होगा, वो होगा किसी भी language पे work करनी के लिए तो पहला जो हमारा है वो है Python का ID जो हम normally प्ले स्टोर से डाउलोड कर सकते हैं तो जस्ट आपको प्ले स्टोर और प्ले स्टोर और पर्टिकुलर आईडी और यू दाउलोड इसमें अंदर आप नमली Python पे work कर सकते हो तो जो भी आप run करना चाहो, किसी भी module पे work करना चाहते हो, किसी भी library पे work करना चाहते हो तो वो सारी चीज़ें आप इस पे कर सकते हो तो यह तो हमारी Python के लिए हो गया Another one is कि आप अगर चाहो तो आप किसी और language में सीखना चाहते हो आप Python से नहीं स्टार्ट करना चाहते हो, या फिर किसी और language से स्टार्ट करना चाहते हो तो आप वो भी कर सकते हो तो मैं इस IDE पर बताऊंगे आपको कैसे आप HTML, CSS और JavaScript पे work कर सकते हो तो आपको simply Google पे जाना और सर्च करना है रेपलिट एक वेबसाइट भी है जिस पर आपको कोडिंग की रिसोर्सेस मल सकते हैं रेपलिट एक एप्लिकेशन भी बना रहे है जिसके अंदर खुद का एक compiler और interpreter है तो आपको simply इसको download करना है इसके अंदर आप किसी भी language में work कर सकते हो जैसा कि मैंने आपको पहले बताया पर जो हमने पहले डिसकस किया था उससे particularly python के लिए तो आप पाइथान में किसी लाइब्रेरी या किसी module पर work करना जाते हो तो आप वो प्रेफर करेंगे इसके अंदर hello world print होगा website पर तो यह hello world print होगे website है simply आपका code अल्रेड़ी हाँ पर structure आपको मिलता है अंदर मैंने एप्लिकेशन को open किया उसके बाद मैंने इस code को run किया तो hello world हमें नॉमली दिखाई दे रहा हम उसमें से अपनी website को refresh भी कर सकता है कर सकता है